Triton E V, टेस्ला की प्रतिद्वंद्वी Triton EV भारत में हाइड्रोजन से चलने वाले दोपहिया वाहन करेगी लॉन्च। अमेरिका की वाहन निर्माता company Triton electric vehicle Triton electric vehicle Bharat में अपने पहले मॉडल को लॉन्च करने के लिए पूरी तरह तैयार है। कंपनी ने ऐलान किया है कि वह जल्द ही हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाले दोपहिया और तिपहिया वाहनों को लॉन्च करेगी। ईवी निर्माता इन मॉडलों का निर्माण भारत में करेगा। हालांकि कंपनी ने अभी लॉन्चिंग की आधिकारिक तारीख का ऐलान नहीं किया है। टेस्ला को टक्कर देने वाली कंपनी ने इससे पहले मार्च में घोषणा की थी कि उसने भारत में अपने पहले मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने के लिए गुजरात में भुज को चुना है। ट्राइटन इलेक्ट्रिक व्हीकल के सी ई ओ और सह संस्थापक Himanshu Patel ने शुक्रवार को इस बारे में घोषणा की। उन्होंने कहा, बहुत जल्द हमारे पास भारतीय सड़कों पर हमारा पहला दोपहिया वाहन होगा। जैसा कि उन्होंने पुष्टि की कि ईवी निर्माता के आगामी दोपहिया और तिपहिया वाहन उत्पादन चरण में है। पटेल ने कहा, चूंकि हमारी प्राथमिकता नए युग की गतिशीलता को आगे बढ़ाना है, हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाले वाहन Triton EV के लिए स्वाभाविक चुनाव हैं। Triton EV का भुज प्लांट छह सौ एकड़ से ज्यादा में फैली भूमि पर बनाया गया है। पूरा होने पर यह प्लांट तीस लाख वर्ग फुट आकार का होगा। भारत में Triton EV द्वारा निर्मित होने वाले हाइड्रोजन आधारित वाहनों का विकास गुजरात की राजधानी अहमदाबाद के पास आनंद में इसके अनुसंधान एवं विकास केंद्र में किया जा रहा है। ये प्लांट Triton EV के वैश्विक अनुसंधान एवं विकास केंद्र के रूप में भी काम करेगा। ट्राइटन वैश्विक बाजारों में ईवी इलेक्ट्रिक कारों, ट्रकों और स्पेशल पर्पज व्हीकल्स की बिक्री करता है। Triton EV की इससे पहले तेलंगाना में अपना प्लांट लगाने की उम्मीद थी। कंपनी ने अपनी भारत योजना की घोषणा करते हुए पिछले साल हैदराबाद में अपनी आठ सीटर एच इलेक्ट्रिक एस यू वी को पेश किया। इसने कहा कि कंपनी का लक्ष्य देश में इलेक्ट्रिक कार, एस यू वी और पिकअप ट्रक बनाने के लिए एक स्थानीय मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्थापित करना है, जिसे भारत में बेचा जाएगा और अन्य दक्षिण पूर्व एशियाई बाजारों में भी निर्यात किया जाएगा।
वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।